Hello students, welcome to online learning platform. जैसे कि आपको पता ही है कि आज हमारा Compound Interest का जो Test था उसका जो सॉल्यूशन है, जो आंसर की है, वो हम आज डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ आप देख पा रहे हो कि ट्वेंटी थाउजेंड के ऊपर अगर टेन परसेंट का रेट है और थ्री इयर्स का टाइम है तो आपको कैलकुलेट करनी है कि अमाउंट क्या होगी। सो, कैसे करेंगे इसके लिए, तो टेन परसेंट हमें यहाँ पे परसेंटेज दी गई है, उसी के अकॉर्डिंग आप रेशो फॉर्म कर लेंगे और वो रेशो कितनी बारी रिपीट करेंगे, जितने नंबर ऑफ ईयर्स यहाँ पे आपको दिए जाएँगे, तो वो है थ्री इयर्स। तो अगर रेशो फॉर्म करें प्रिंसिपल और अमाउंट की, वो कितनी बनेगी, तो टेन रेशो इलेवन रहेगी। कितनी बारी, थ्री टाइम्स रहेगी, तो हम तीन बारी लिख लेते हैं ten ratio eleven, ten ratio eleven and ten ratio eleven. अभी क्या करना है, तीनों को मल्टीप्लाई, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा थाउजेंड और यहाँ आपका रहेगा वन थ्री थ्री वन, राइट। सो अभी इसके आगे आपको क्या दिया गया है कि अगर प्रिंसिपल ट्वेंटी थाउजेंड है तो अगर रेशो में उसकी वैल्यू थाउजेंड है और एक्चुअली इन रुपीज वो ट्वेंटी थाउजेंड है, आपने दोनों को डिवाइड करा तो कॉमन मल्टीपल आपको मिलेगा। सो इस केस में हमारे पास वो आता है ट्वेंटी। अगर ये ट्वेंटी का मल्टीपल है प्रिंसिपल भी, तो अमाउंट भी ट्वेंटी का मल्टीपल रहेगी। बट आपको क्या कैलकुलेट करना है, अमाउंट करनी है, तो हम इसको डायरेक्ट ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर देंगे। सो हमारे पास जो आंसर निकल के आता है यहाँ वो आएगा ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड सिक्स ट्वेंटी, जो कि ऑप्शन ए में है। तो ए यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर रहेगा। सो डन, फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर मार्क कर लीजिए, ए आंसर आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अभी चलते हैं हमारे सेकंड क्वेश्चन पे। तो सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे आपसे क्या पूछ रहा है कि अगर Compound Interest कैलकुलेट करना है थाउजेंड रुपीज के ऊपर और जो इन्वेस्टमेंट की गई है वो वन पॉइंट फाइव इयर्स के लिए की गई है बट कंपाउंडेड हाफ ईयरली है, तो हाफ ईयरली का केस है यहाँ पे, तो हाफ ईयर के केस में हम क्या करते हैं, रेट को हम कर देंगे हाफ, तो ट्वेंटी परसेंट से ये बन जाएगा टेन परसेंट। एंड उसके बाद जो आपके पास टाइम पीरियड है वन पॉइंट फाइव इयर्स, यानी कि डेढ़ साल का जो टाइम है वो डबल हो जाएगा, वो बन जाएगा थ्री इयर्स का टाइम। बाकी केस एज इट इज रहेगा। सबसे पहला स्टेप है प्रिंसिपल और अमाउंट की रेशियो हम फॉर्म करेंगे। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं। तो ten ratio eleven, ten ratio eleven and कितनी बारी, तीन बारी ऐसा लिखेंगे और अब तीनों को कर देंगे मल्टीप्लाई। सो यहाँ आपका आ जाएगा थाउजेंड और यहाँ आपका आ जाएगा वन थ्री थ्री वन। अभी देखिए यहाँ पे आपको जो है अमाउंट यानी कि प्रिंसिपल दिया हुआ है थाउजेंड और रेशियो में भी हमारा कितना था, थाउजेंड ही था, तो कॉमन मल्टीपल आपको मिला यहाँ पे वन। और यहाँ केस में कैलकुलेट क्या करना है, Compound Interest. तो जब आपको कॉमन मल्टीपल पता चल चुका है वन है और आप देख पा रहे हो कि रेशियो के बीच में कितना डिफरेंस है, तो थ्री थर्टी वन का डिफरेंस यहाँ पे है यहाँ पे।
तो 331 जो है वो मेरा इंटरेस्ट है रेशियो में, और मेरा 331 जो रेशियो में आया उसको मल्टीप्लाई करेंगे कॉमन मल्टीपल के साथ जो कि है 1। तो मल्टीप्लाई करने पे आपके पास Compound Interest निकल आएगा 331, जो कि ऑप्शन ए में पड़ा है। अगर आप ऐसे करना चाहो ऐसे भी कर सकते हो, अदरवाइज आपको पता चल चुका है 1 का मल्टीपल है तो अमाउंट भी 1 का मल्टीपल होगी। यहाँ से मैं अमाउंट निकाल लेती हूँ जो कि आई 1331। अभी दोनों का डिफरेंस जो रहेगा वो हमारा आंसर रहेगा, दैट इज 331 रुपीज। तो यहाँ इस केस में आपका जो आंसर है वो मार्क कर लीजिए, ठीक है, और आपको इसका डिटेल सॉल्यूशन मिल चुका है। अभी हम मूव करते हैं हमारे थर्ड क्वेश्चन के ऊपर। सो थर्ड क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, Compound Interest on a sum of rupees 625 in 2 years is rupees 51, so find rate of interest. तो यहाँ आपको रेट पता करना है, क्या क्या वैल्यूज आपको गिवन है। तो प्रिंसिपल गिवन है, टाइम पीरियड गिवन है और आपको Compound Interest भी गिवन है। सो, कैसे करेंगे यहाँ पे हम, तो देखिए जो आपके पास प्रिंसिपल है, जो आपके पास इंटरेस्ट है और टाइम पीरियड 2 साल का है, तो हम कैसे करेंगे, तो प्रिंसिपल और अमाउंट की रेशियो बनाएंगे हम। तो प्रिंसिपल तो यहाँ ऑलरेडी गिवन है जो कि हमने यहाँ लिख दिया, और अमाउंट कैसे निकलेगी, जब मैं प्रिंसिपल में इंटरेस्ट ऐड कर दूंगी, तो जब दोनों को ऐड किया तो हमारे पास वैल्यू आ जाती है 676। अभी आपको जब रेट निकालना हो, टाइम निकालना हो, क्या करना होता है, सिर्फ और सिर्फ चेक करना है कि ये दोनों किसका स्क्वायर या क्यूब है। तो एट टाइम ये क्या मिल रहा है आपको, स्क्वायर मिल रहा है। 625, 25 का स्क्वायर होता है और 676 जो होता है वो सिक्स, अ, 26 का स्क्वायर होता है। तो यहाँ से मुझे पता चल गया कि एक तो 25 है प्रिंसिपल अब मेरा, और मेरी जो अमाउंट है वो 26 है। मुझे क्या पता करना है, फिर से रेट पता करना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, दोनों का डिफरेंस जो कि रहेगा यहाँ पे 1, तो डिफरेंस है 1, अपॉन में क्या लगाएंगे प्रिंसिपल जो कि है 25, और परसेंटेज कैलकुलेट करने के लिए मल्टीप्लाई बाय 100 करेंगे। तो जब इसको कैलकुलेट करा हमारे पास हमारा रेट निकल आया जो कि यहाँ इस केस में कितना आया 4%, जो कि ऑप्शन डी में अवेलेबल है। तो डी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है 4%, और सारा का सारा सॉल्यूशन आपके सामने यहाँ लिख दिया गया है। सो डन, 3 क्वेश्चंस हमारे कंप्लीट हो गए। अभी हम मूव करेंगे हमारे फोर्थ क्वेश्चन के ऊपर। फोर्थ क्वेश्चन क्या है, a sum of money is put on Compound Interest for 2 years at 20%. It would fetch 482 more if interest is payable half yearly than if it were payable yearly. So find the sum. ये एक मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन था जो एग्जाम में या आपके टेस्ट में किसी किसी का ही बना होगा, क्योंकि इसमें जो पॉइंट्स पूछे जा रहे हैं वो बड़े इंटरेस्टिंग है। क्या पूछा जा रहा है यहाँ पे कि अगर आपने एक प्रिंसिपल इन्वेस्ट करा है दो साल के लिए बीस परसेंट पे, और उसी प्रिंसिपल टाइम और रेट की बात अगर करी जाए, एक बारी आपको कैलकुलेट करना है हाफ ईयरली और एक बारी आपको कैलकुलेट करना है ईयरली। तो जब आप ईयरली और हाफ ईयरली कैलकुलेट करते हैं, दोनों के बीच में जो इंटरेस्ट में जो डिफरेंस आता है वो आता है फोर एटी टू रुपीज का। सो, आपको पता करना है कि प्रिंसिपल आपने कितना इन्वेस्ट करा। हम आज तक रेशो मेथड ही कर रहे हैं, इस क्वेश्चन को ध्यान से सुनना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। और आज के टेस्ट में ये क्वेश्चन जो था एक मॉडरेट लेवल का या हाई लेवल का आपके लिए हो सकता है, डिपेंड करता है स्टूडेंट स्टूडेंट पे, ठीक है। सो सबसे पहले मेरे पास ट्वेंटी परसेंट का रेट है, मेरे को दो टाइप की दो अलग अलग केसेस की रेशो बनानी है, तो मैं कैसे बनाऊं इसको? तो देखिए यहाँ पे हम इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना शुरू करते हैं और मैं दोनों केसेस आपको समझा रही हूँ। तो केस वन जहां पे मैं ईयरली रेशो बनाऊंगी और केस टू रहेगा जहां मैं आपको इसकी हाफ ईयरली की रेशो बना के दिखाऊंगी। सबसे पहला स्टेप तो यही होना चाहिए। तो जब हम हाफ ईयरली का पहले कर लेते हैं, तो ईयरली के केस में हम रेशो कैसे फॉर्म कर सकते हैं भाई? ट्वेंटी परसेंट है मेरे पास, तो प्रिंसिपल और अमाउंट की रेशो ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से हम बनाएं तो फाइव रेशो सिक्स आएगी। कितनी बारी लिखेंगे? तो देखिए दो साल का टाइम है तो हम इसको दो बारी लिख लेते हैं। अभी मल्टीप्लाई मत करिएगा, कुछ चेंजेस करने हैं। तो five ratio six and five ratio six आपके पास आ चुका है। दूसरे केस में अगर हाफ ईयरली करें तो ट्वेंटी परसेंट को हमें हाफ करना होगा, यानी कि टेन परसेंट। टेन परसेंट के हिसाब से हमारे प्रिंसिपल और अमाउंट की रेशियो बनती है टेन रेशियो इलेवन। ऐसा अब हम कितनी बारी लिखेंगे? यहाँ पे अगर हाफ ईयरली का केस है तो टाइम को डबल करना होगा, तो दो की जगह पे चार साल आएगा, तो हम इसको चार बारी लिखेंगे। तो ten ratio eleven, ten ratio eleven, ten ratio eleven and last one ten ratio eleven. अभी देखिए यहाँ पे जो दो अलग अलग केसेस आपको दिख रहे हैं, प्रिंसिपल तो दोनों में सेम रहेगा, अमाउंट में फर्क आएगा हाफ ईयरली और ईयरली के कारण। तो इसीलिए अगर मेरा यहाँ पे प्रिंसिपल टेन चल रहा है, वहां उस केस में मेरा प्रिंसिपल फाइव है, तो मैं क्या उसको फाइव से टेन बना सकती हूँ? पहला स्टेप तो आपको यहाँ पे यही करना होगा। समझ में आई बात? तो मैं अगर यहाँ मैं कलर चेंज करके आपको बता रही हूँ, इन दोनों को टू से मल्टीप्लाई कर दूं, दोनों तरफ मैं टू से अगर मल्टीप्लाई कर दूं, मेरी एक नई रेशो बन जाएगी। वो नई रेशो बस आपको फॉर्म करनी है। तो यहाँ हम कर लें टेन और ट्वेल्व, टेन और ट्वेल्व, समझ गए हो आप? तो मैं यहाँ इरेज करके क्या लिख रही हूँ, प्रिंसिपल और अमाउंट की जो रेशो है मेरी उसको चेंज करके मैं Ten ratio twelve and ten ratio twelve ही लिख रही हूँ दो बार के लिए, क्योंकि ये मेरा एनुअल का केस है, ये मेरा हाफ ईयरली का केस है। तो जब मैंने ये किया तो यहाँ आपका प्रिंसिपल आ गया हंड्रेड और आपकी जो अमाउंट निकलती है वो निकलती है वन फोर फोर, राइट। बट जब हम यहाँ पे कर रहे हैं तो यहाँ हमारा प्रिंसिपल रेशो के अंदर आता है दस हजार और जो हमारा अमाउंट निकल के आता है वो कुछ वन थर्टी वन, यानी कि क्यूब करने के बाद उसको इलेवन से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो एक बार यहाँ कर लेते हैं, तो दस से मल्टीप्लाई करने पे आपके पास ये अमाउंट आएगी। इसको तीन बारी जब मैंने किया उसके बाद मैं कर रही हूँ तो तीन बारी मल्टीप्लाई करने पे यानी कि इलेवन का क्यूब तो आपको पता ही है कि तेरह सौ इकतीस होता है, वन थ्री थ्री वन होता है। मैं फर्दर उसको इलेवन से मल्टीप्लाई कर रही हूँ, इसलिए मैंने पहले टेन से किया फिर मैंने वन से किया, यानी कि यहाँ पे अगर आप चेक करो तो आपके पास जो वैल्यू निकल के आती है वो आती है one four six four one, right. तो ये दोनों रेशियोज आपके पास आ चुकी हैं, इतना समझ में आया। अभी भी काम खत्म नहीं हुआ, आगे देखिए मेरा प्रिंसिपल की रेशियो यहाँ तो बन रही है दस हजार रुपए रेशियो के अंदर, बट वहां मेरी प्रिंसिपल की रेशियो सौ बन रही है। तो मुझे फिर से क्या करना होगा कंपनसेट करने के लिए, उसको फिर से फर्दर आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो। तो चलिए अभी इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके हम एक नई रेशियो बना लेते हैं। तो दोनों साइड मल्टीप्लाई करना होगा, इसको भी हंड्रेड से और इसको भी हंड्रेड से करना होगा अपने क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो यहाँ मेरा प्रिंसिपल अब देखिए दोनों तरफ सेम बन चुका है, यहाँ भी टेन थाउजेंड यहाँ भी टेन थाउजेंड आ चुका है, जबकि यहाँ मेरी अमाउंट की रेशियो इसी अकॉर्डिंगली बन जाएगी one double four double zero. तो बात समझ में आई दोनों तरफ हमने क्या किया। अभी फर्दर हम क्या करेंगे, देखिए दोनों तरफ प्रिंसिपल हमारा सेम है। अभी उन्होंने बोला था कि जो अमाउंट है, यहाँ हमारी अमाउंट ये है और यहाँ पे ये है, इन दोनों में जो गैप है वो किसके बराबर है, फोर एटी टू के इक्वल है। तो चेक कर लें दोनों में कितना डिफरेंस आपको दिख रहा है। तो हमें यहाँ पे जो डिफरेंस दिख रहा है वो है, जस्ट अ सेकेंड इस कैलकुलेशन को इरेज करें, तो यहाँ पे जो डिफरेंस आप देख पा रहे हैं वो टू फोर्टी वन का है। समझ में आ रही है आपको मेरी बात? तो मैंने यहाँ पे क्या किया, मैंने यहाँ पे इन दोनों का गैप चेक करा, तो यहाँ से तो गैप आता है फोर्टी फोर हंड्रेड का, यहाँ से गैप आता है फोर सिक्स फोर वन का। तो मतलब यहाँ पे जो इंटरेस्ट है वो चौतालीस सौ रुपए है, यहाँ पे जो इंटरेस्ट आता है वो आता है चार हजार छह सौ इकतालीस रुपए रेशियो के अंदर। अब दोनों का जो गैप है इंटरेस्ट में वो दो सौ इकतालीस है रेशियो में, जबकि वो एक्चुअली डिफरेंस कितना कह रहे हैं, चार सौ बयासी रुपए कह रहे हैं। अगर मैंने इन दोनों की कटिंग करी तो मुझे पता चल गया मेरा एक यूनिट डबल है, दो के बराबर है, तो एक यूनिट मेरा दो के बराबर है। अब आपको जो भी कैलकुलेशन करनी है आप उसको टू से सिंपली मल्टीप्लाई कर सकते हैं। मुझे प्रिंसिपल निकालना था, अभी देखो मेरा दोनों साइड प्रिंसिपल बराबर है ना, तो मुझे ज्यादा दिक्कत नहीं रहेगी। टेन थाउजेंड उसकी रेशियो है और मेरा एक यूनिट अगर दो के बराबर है तो आपका प्रिंसिपल कितना आएगा, तो प्रिंसिपल आएगा ऑप्शन डी Twenty thousand rupees. So D यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज। अगर आप बाय ऑप्शन जाते हो तो उसके अकॉर्डिंग आप काम कर सकते हो, नहीं तो रेशियो फॉर्म करके आप बड़े आराम से ये क्वेश्चन कर सकते थे अटेम्प्ट। तो इस क्वेश्चन को हमने मॉडरेट टू हाई लेवल का कैटेगरी में रखा। कोई स्टूडेंट है जो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पाएगा। यही क्वेश्चन में आज जो था वो गेम चेंजर था, है ना। तो चलिए इसी के साथ हम चलते हैं हमारे फिफ्थ क्वेश्चन पे। फिफ्थ क्वेश्चन क्या बोल रहा है यहाँ पे, मनीष ने इन्वेस्टमेंट करी है एट Compound Interest जो कि दो साल के अंदर बन जाती है चौबीस सौ बीस रुपए, जबकि वो तीन साल के अंदर बन जाती है छब्बीस सौ बासठ रुपए। सो आपको रेट परसेंट पता करना है। तो मैंने क्लास में ये क्वेश्चन कितनी बार आपको करवाया था कि ये जो प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल आपने जो भी इन्वेस्ट करा वो दो साल के अंदर इतना बन जाता है और वही फर्दर एक साल का टाइम और लगेगा तो वो इतनी अमाउंट आपको देगा। ये दो साल की बात हुई। तो यहाँ से आपको क्या पता चल रहा है कि ये मेरा प्रिंसिपल है, ये मेरी अमाउंट है। इन दोनों का अगर मैं गैप ले लूं वो क्या होगा, वो इंटरेस्ट होगा। तो जल्दी से इसका गैप ले लेते हैं। तो वो आया टू फोर्टी टू रुपीज। तो जब आपको पता चल गया कि जो टू फोर्टी टू रुपीज है ये आपका एक साल का इंटरेस्ट है, देखिए एक साल का टाइम है ना, तो ये क्लास में एज इट इज क्वेश्चन किया था बट वैल्यूज चेंज थी। तो आई थिंक अगर आपको याद है तो ये क्वेश्चन बना सकते हैं आप। अगर आपको एक साल का इंटरेस्ट पता चल चुका है और आपको प्रिंसिपल पिछला पता है कितना है चौबीस सौ बीस रुपए, तो परसेंटेज यानी कि रेट निकालने के लिए इंटू हंड्रेड करेंगे और आपके पास आपका आंसर बन जाएगा option D ten percent. So ten is the correct answer है। अगर आपने इसको टेन परसेंट मार्क किया है ऑप्शन डी तो आप बिल्कुल सही हैं, आपको Compound Interest का कंसेप्ट अच्छे से क्लियर है। अच्छा क्वेश्चन था ये भी। तो चलिए इसी के साथ चलते हैं हमारे सिक्स क्वेश्चन पे। अगर आपको एसआई और सीआई के बीच में दो साल का जो ट्वेंटी परसेंट पर एनम पे जो गैप है वो एट रुपीज गिवन है, तो प्रिंसिपल पता कीजिए। तो यस देखो पेपर में जो आपका पेपर में भी ऐसा ही होगा, यहाँ टेस्ट में भी ऐसा ही रहेगा कि अगर आपने वो क्वेश्चन पहले पिक किए जो आपको आते हैं तब आप एक अच्छी गेम खेल के जाओगे। हर क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करने, बट फर्स्टली वो क्वेश्चन करने हैं जो आपको आते हैं। ये एक ऐसा क्वेश्चन था जो हर स्टूडेंट को आता होगा क्योंकि इसमें सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूला यूज करना था, तो फटाफट से इस क्वेश्चन को आप बना सकते थे। तो यहाँ पे आपके पास डिफरेंस गिवन है एट रुपीज, प्रिंसिपल यहाँ नहीं पता, रेट पता है यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट है, तो ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी अपॉन दो साल का गैप है इसीलिए दो बारी रेट लगेगा। तो चलिए इसको कैलकुलेट फटाफट से करें तो ये इसका वन फिफ्थ हो गया और ये फिर से वन फिफ्थ हो गया। अब five into five twenty five, twenty five into eight करेंगे तो हमारे पास प्रिंसिपल आ जाएगा। जस्ट अ सेकेंड, यहाँ पे कोई गड़बड़ तो नहीं हो गई। वन बाय फाइव है, ट्वेंटी परसेंट रेट है तो ट्वेंटी परसेंट ही लगाया है हमने।
बीस का पांच पे ही जाता है, सौ आएगा सौ आएगा तो पच्चीस इंटू आठ। चलिए कोई बात नहीं, आगे करते हैं। तो eight five the forty, eight two sixteen, दो सौ रुपए। यहाँ ऑप्शन में मिस्टेक है, ऑप्शन ए भी ट्वेंटी है, ऑप्शन डी भी ट्वेंटी है। सो इस क्वेश्चन में आपने जो मैंने क्लास में आपको बताया था कि ऑप्शन ए में टू हंड्रेड कर लो और ऑप्शन बी में ट्वेंटी, अगर आपको ऐसा ही मिल रहा है तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। दो सौ रुपए यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर रहेगा। So mark your answer option A. जिन्होंने डी ऑप्शन मार्क करा है वो गलत है, ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा, मैंने ठीक करवा दिया है यहाँ। तो चलिए मूव करते हैं हमारे सेवंथ क्वेश्चन पे। Find the compound interest. यहाँ पे आपको Compound Interest कैलकुलेट करना बहुत ही इजी सवाल था। टेन परसेंट है रेट यहाँ पे, तो प्रिंसिपल और अमाउंट की रेशियो जो दो बार बनेगी वो दस रेशियो ग्यारह, दस रेशियो ग्यारह बनेगी। इससे ये हंड्रेड और ये वन ट्वेंटी वन बन गया। अभी आपके पास जो प्रिंसिपल है वो है बारह हजार छह सौ, यहाँ रेशियो लिख लेते हैं। तो रेशियो थी हमारी बारह छह सौ, यानी कि कॉमन मल्टीपल एक सौ छब्बीस मिला। अब आपको Compound Interest कैलकुलेट करना है, तो देखिए यहाँ से डिफरेंस ले सकते हैं, सौ और इक्कीस, एक सौ इक्कीस के बीच में इक्कीस का गैप है जो मेरा इंटरेस्ट है, और मेरा एक यूनिट एक सौ छब्बीस के बराबर है, तो दोनों को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर रहेगा टू सिक्स फोर सिक्स। तो two six four six A option में पड़ा है जो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा। So mark your answer A, ठीक है। सो ए यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है जो कि हमें ऑप्शन ए में देखने को मिला है। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एट्थ क्वेश्चन, तो टेस्ट में आपके फिफ्टीन क्वेश्चन थे जिसमें हम एट्थ क्वेश्चन करने जा रहे हैं। सो लेट्स स्टार्ट. यहाँ पे है कि अगर आपके पास प्रिंसिपल और, अ, अमाउंट दोनों गिवन है तो आपको रेट कैलकुलेट करना है, कर सकते हैं हम ये। तो प्रिंसिपल आपके पास बारह सौ रुपए है और जो अमाउंट है आपके पास वो thirteen forty eight point three two है, तो पॉइंट हटा के मैंने बताया था ये भी कंसेप्ट आपको क्लास में, हंड्रेड लगा लिया। अब इसके नीचे हंड्रेड नहीं है तो इसको हंड्रेड हंड्रेड से मल्टीप्लाई यानी कि रैशनलाइज करना होगा, तो ये अमाउंट आपकी बन जाएगी एक लाख बीस हजार और ये अमाउंट आपकी है एक लाख चौंतीस हजार आठ सौ बत्तीस रुपए, और नीचे लगने वाले हंड्रेड दोनों कॉमन होने के कारण कैंसिल हो जाएंगे। अभी आपको यहाँ पे कटिंग करनी होगी, तो ये दोनों आपको जो जाते हुए दिख रहे हैं वो थ्री के टेबल पे कॉमन लग रहा है मुझे, तो मैंने यहाँ पे कटिंग कर दी, यहाँ थ्री के टेबल पे फोर पे, और फिर से यहाँ पे नीचे रिमाइंडर रह गया वन फोर्टीन, तो थ्री फोर द ट्वेल्व, पीछे आपका रह गया twenty eight, twenty eight three nine the twenty seven, तो पीछे आपका बच गया ट्वेंटी एट का ट्वेंटी सेवन था, तो वन रिमाइंडर है, तो three four the twelve, three four the twelve. Yes, तो कुछ मेरे पास यहाँ पे ये अमाउंट्स आ रही हैं। आगे फर्दर इनकी कटिंग हम कर सकते हैं और ये भी कर सकते हैं कि ये दोनों कौन से टेबल पे कॉमन आपको जाते हुए दिख रहे हैं। तो मैं इसको फर्दर नीचे लेके जा रही हूँ, तो फोर के टेबल पे करें तो जस्ट अ सेकेंड, हाँ फोर के टेबल पे हो जाएगा। तो ये मेरा दस हजार बन चुका है, चालीस हजार से दस हजार बन गया।
और ये मेरा one one four to the eight और आगे जाएँगे तो वन रिमाइंडर है four three the twelve four six the twenty four तो मेरे पास ये बन चुका है। तो यस ये तो मुझे पता चल गया कि ये सौ का स्क्वायर हो सकता है और ये भी किसी ना किसी का स्क्वायर होगा तो फटाफट से इसका स्क्वायर रूट आपने निकाल लिया होगा। तो जस्ट अ सेकंड मैं भी देख लूँ इसका किसका स्क्वायर बनता है। तो ये है मेरे पास वैल्यू और जहाँ इसको मैंने किया तो ये वन पे गया एंड पीछे आपका जो ट्वेल्व है वो ये दो पे जाएगा तो ज़ीरो वन ज़ीरो छत्तीस आएगा तो दो सौ चार से करेंगे। I think ये चार पे जाएगा। एक बारी देख लें चार पे के छह पे। दो सौ छह पे अगर ये जाता है हाँ छह पे जाएगा, छह पे जाएगा तो ये 106 का स्क्वायर है 106 का स्क्वायर है। अगर आपको स्क्वायर और क्यूब आते हैं तो आपको भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो स्क्वायर है दोनों के बीच में, अब आपको पता चल गया है कि छह का गैप है। सो जस्ट अ सेकेंड दोनों के बीच में आपको पता है कि छह का गैप है और अपोन में आपका सौ रहेगा और इंटू सौ करेंगे। सो रेट हमारा इस केस में ऑप्शन सी सिक्स परसेंट निकल के आएगा। सो सिक्स यहाँ से आपका करेक्ट आंसर है। अभी देखिए अगला क्वेश्चन जो है वो टीवी के ऊपर बेस्ड है। तो टीवी बेस्ड जो क्वेश्चन है, मैंने क्लास में ये पॉपुलेशन बेस्ड आपको लास्ट क्लास के अंदर करवाया था हमारी सैटरडे की क्लास में कि ऐसा क्वेश्चन आए तो भी आप रेशो की हेल्प से उसको बना सकते हैं। यहाँ जो आपके आंसर्स रहेंगे वो पॉइंट्स में रह रहे हैं, इसीलिए थोड़ी सी दिक्कत है। मैं पहले आपको आंसर मार्क कर दूँ कि ए यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। पूरा केस कैलकुलेशन का है। जस्ट मैं आपको ये बता रही हूँ कि प्रिंसिपल और अमाउंट यहाँ पे कैसे बनेगी। तो अगर फाइव परसेंट डेप्रिसिएशन है फाइव परसेंट का मतलब होता है वन बाय ट्वेंटी जहाँ से अब डेप्रिशिएट होने का मतलब घटाना तो घटा रहे हैं तो वन नंबर घटा देंगे, यानी कि माइनस कर देंगे तो ट्वेंटी रेशियो नाइनटीन रहेगा, कितनी बारी? थ्री टाइम्स रहेगा, और फिर आके आप फर्दर ये आपको वैल्यू गिवन है इक्कीस हज़ार, ये आपको कैलकुलेट करनी है। तो कैलकुलेशन का क्वेश्चन है, इसीलिए इसका आंसर जो है ऑप्शन ए बन रहा है, आप कैलकुलेट करके निकाल सकते हैं, ठीक है? तो चलिए अभी चलते हैं हमारे टेंथ क्वेश्चन पे। अगर आपको Compound Interest कैलकुलेट करना है फोर्टी एट थाउज़ेंड के ऊपर हाफ़ ईयरली कैलकुलेट करना है तो हमें क्या करना है? रेट को हाफ़ कर देंगे, यानी कि फोर परसेंट। टाइम जो आपको यहाँ पे दिया हुआ है वन ईयर, वो हो जाएगा टू इयर्स का टाइम, ठीक है? तो जब हम इसकी कैलकुलेशन करेंगे हमारे पास आंसर रहेगा, तो फटाफट से बना लेते हैं। फोर परसेंट का मतलब होता है वन बाय ट्वेंटी, तो फोर परसेंट का मतलब क्या होता है? फोर परसेंट जो हमारा रहेगा वन बाय ट्वेंटी फाइव रहेगा। तो अगर ये ट्वेंटी फाइव है तो दूसरी रेशियो ट्वेंटी सिक्स रहेगी। ऐसा कितनी बारी? दो बारी करेंगे। तो यस, आगे चले तो ये 625 है और ये हमारा 676 है, 676 है। अभी यहाँ पे आपके पास जो प्रिंसिपल है जी, तो मेरे पास जो प्रिंसिपल है वो है 48,000। तो दोनों को डिवाइड करके आपने फिर से यहाँ पे कॉमन मल्टीपल निकाला होगा और यहाँ केस में Compound Interest पूछ रहे हैं तो दोनों का डिफरेंस हमारा आंसर होगा। ये आप आगे कर सकते हो कैलकुलेट, इसीलिए मैं फटाफट से इसकी वैल्यूज लिख देती हूँ, आपके पास कितनी आएंगी। तो यस, हमारे पास जो वैल्यूज थी वो थी 48,000 और ये जो कॉमन मल्टीपल है वो 625 का है, तो 76.8 यहाँ पे हमें मिल रहा है। 76.8 को हम जो है इन दोनों के डिफरेंस जो कि हमारा इंटरेस्ट है जो कि है 51 रुपीज का, 51 से मल्टीप्लाई कर दें तो हमारे पास जो वैल्यू निकल आएगी जो हमारा Compound Interest होगा, जो कि यहाँ पे इस केस में आ रहा है ऑप्शन डी 3916.80। बहुत ही क्लोज ऑप्शन है ये दोनों। तो यहाँ से जो आपको कॉमन मल्टीपल मिल रहा है, मैंने बता दिया कि डिफरेंस 51 है और यहाँ से जो कॉमन मल्टीपल मिल रहा है उसके साथ मल्टीप्लाई करने के बाद आपका आंसर ऑप्शन डी जा रहा है। सो राइट, चलिए 11th question Compound Interest calculate करना है। अभी देखो यहाँ पे 2 साल 4 महीने का क्वेश्चन है, ये क्लास में पूछा गया था क्वेश्चन कि अगर ऐसे टाइम पीरियड दे दे तो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो आपको आपका मेथड जो है वो बदलना होगा। यहाँ रेशो मेथड की हेल्प से आप क्वेश्चन का आंसर नहीं कर सकते, थोड़ा ट्रिकी हो जाएगा। तो यहाँ पे हम हर साल का इंडिविजुअली कैलकुलेट करेंगे। तो 15% के हिसाब से हम कितनी बारी कैलकुलेट करेंगे, पहले तो 2 साल का निकाल लेते हैं। तो फर्स्ट ईयर के लिए 8000 प्रिंसिपल के ऊपर हम 15% की जगह पे 3/20 यूज कर दें तो यस, यहाँ से आपकी कैलकुलेशन करके आपको पता चला कि पहले साल आपको 1200 रुपए इंटरेस्ट मिलेगा। अभी अगले साल क्या होगा, 1200 तो इंटरेस्ट मिलेगा ही मिलेगा, उसके साथ साथ इस 1200 के ऊपर फिर से 3/20 आपको मिलेगा, है ना, इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट मिलेगा। तो यहाँ से अगर हम देखें तो 180 रुपए आपका इंटरेस्ट बनेगा। अगर मैंने ऐड कर दिया तो 2 साल के लिए मेरे पास सेकेंड ईयर के लिए 1380 रुपए इंटरेस्ट हो चुका है टोटल, इन दोनों को ऐड करने के बाद। अभी हम बात करेंगे नेक्स्ट 4 मंथ्स की। तो यहाँ आप क्या करेंगे, आपको एक तो 1200 रुपए यानी कि 1380 के ऊपर इंटरेस्ट मिलेगा। चलिए इसको ऐड करके फिर मैं बता देती हूँ थर्ड ईयर के लिए आप कैसे कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ इसको ऐड करा था तो ये 9200 रुपए था। अब 9200 में हम अगर ऐड करें तो 1380 बनेगा। तो इसको अगर हम ऐड कर देते हैं, एक मिनट अपनी अमाउंट निकाल लेते हैं। सो ये जो बनती है वो बनती है 10,580 रुपए। अब इसके ऊपर आप फिर से 15% रेट तो लगाएंगे ही लगाएंगे, प्लस साथ में मंथ्स लगा लीजिएगा, 4/12 यानी कि 1/3 लगा लीजिएगा, तो आपका आंसर जो है वो आराम से बन जाएगा। आपने 4 महीने का इंटरेस्ट कैलकुलेट कर लिया साल के हिसाब से। तो यस, हम कैलकुलेशन कर रहे थे, तो यहाँ आपके पास जो वैल्यू आती है वो 529 रुपए आती है। अभी उन्होंने पूछा था टोटल Compound Interest, तो पहले साल तो आपको मिला था 1200 रुपए, दूसरे साल आपको मिला था 1380 रुपए, एंड तीसरे साल जो आपका साल नहीं था, 4 महीने का टाइम था, वहां पे आपको मिलते हैं पांच रुपए। तो जहां पे आपके एंड में नाइन आएगा, यूनिट प्लेस पे नाइन आएगा, वो आपका करेक्ट आंसर होगा, जो कि ऑप्शन डी में मिला है। सो, इस क्वेश्चन को हम इस मेथड से बना सकते हैं। जहां हमारा एक मेथड लगना बंद हो जाए वहां दूसरा मेथड हमें हेल्प कर सकता है, इसीलिए मैंने तीनों मेथड आपको फर्स्ट डे ही समझा दिए थे। Next question, find the amount and compound interest on one lakh quarterly for nine months. अब ये क्वार्टर का केस है, मैंने बताया था चार क्वार्टर होते हैं, तीन तीन महीने के बाद लगते हैं। तो यहाँ हम क्या करेंगे, मंथ्स को फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये थर्टी सिक्स मंथ्स हो जाएगा, जिसको अंदर अगर मैं ईयर्स में बोलूं तो ये थ्री इयर्स का टाइम रहेगा। और जो रेट होगा उसको हम फोर से डिवाइड कर देंगे तो रेट आपका यहाँ पे वन परसेंट चार्ज किया जाएगा। अभी हम क्या करें, प्रिंसिपल और अमाउंट की रेशियो बना लेते हैं। रेट है आपका एक परसेंट, एक परसेंट का मतलब क्या हो गया, अगर आप सौ रुपए लगा रहे हो तो आपको एक सौ एक रुपए मिलेंगे। ऐसा हम कितनी बारी करेंगे, हम चार बारी करेंगे, सॉरी तीन बारी करेंगे, क्योंकि हमने छत्तीस महीने से तीन साल निकाल लिए थे। तो तीन बारी किया तो यहाँ आपके पास कितनी जीरोस आ गई, तो सिक्स जीरोस आ गई। और यहाँ आप इन तीनों को मल्टीप्लाई करते जा रहे हैं तो मेरे पास ये जो जीरोस आ रही हैं वो कुछ आ रही है, एक मिनट, दो चार और छह आ रही है, जबकि क्वेश्चन में मेरे पास पांच जीरोस हैं, यानी कि वन लाख की अमाउंट है। तो मेरे पास कॉमन मल्टीपल कितना आ गया भाई इस केस के अंदर, तो वन बाय टेन आ गया। तो मुझे Compound Interest कैलकुलेट करना है इस केस में और अमाउंट भी कैलकुलेट करनी है, तो मैं दोनों का डिफरेंस ले सकती हूँ। तो दोनों का डिफरेंस ले लो, चाहे तीनों को मल्टीप्लाई कर दो। वन जीरो वन को थ्री टाइम्स हम मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए Compound Interest के चैप्टर में आपको कैलकुलेशंस तो करनी ही पड़ेंगी। तो यहाँ जो हम मल्टीप्लाई करते हैं वो आता है one zero three zero three zero one. Yes, ये इसका क्यूब है, हंड्रेड का क्यूब हमने किया, one zero three zero three zero one आया। अभी देखिए दोनों में डिफरेंस कितना आ रहा है, तो वैसे भी ये वन का मल्टीपल है, मतलब सीधी सी बात है आपका जो अमाउंट निकल के आ रही है, यहाँ ऑप्शन में सिर्फ अमाउंट है तो आपको वो निकालने की जरूरत ही नहीं है। ऐसे ही उन्होंने बोल दिया कि Compound Interest भी कैलकुलेट करो, ऑप्शन में एक ही पड़ा है अमाउंट, सो बी आंसर यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। So mark your answer as B. So let's move to the thirteenth question. तो थर्टींथ क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया, एक सर्टेन सम ऑफ मनी पे अगर Compound Interest तीन सौ चार रुपए पांच पैसे लगता है और सिंपल इंटरेस्ट सेम पीरियड के लिए दो सौ नब्बे रुपए है, तो फाइंड द रेट। ये भी एक ऐसा क्वेश्चन था जो गेम चेंजर था आपके यहाँ पे थर्टींथ क्वेश्चन, जिसको हम मॉडरेट टू हाई लेवल कह सकते हैं। इसको समझने के लिए हम थोड़ा व्हाइट बोर्ड पे काम करते हैं। तो यस, दो साल का टाइम है, तीन सौ चार रुपए पांच पैसे और दो सौ नब्बे, तीन सौ चार रुपए पांच पैसे, थोड़ा रिवाइज इसको रख लेते हैं दिमाग में, तीन सौ चार रुपए पांच पैसे और दो सौ नब्बे रुपए।
ठीक है, तो चलिए इसको समझे फिर। तीन सौ चार रुपए पांच पैसे और दो सौ नब्बे रुपए, ये आपकी दोनों ही अमाउंट है ना? नहीं, ये आपको इंटरेस्ट मिल रहा है सिंपल के केस में और ये आपको इंटरेस्ट मिल रहा है कंपाउंड के केस में, और टाइम दोनों का दो साल का ही है, यही केस है। तो चलिए बनाए फिर इसको। तो देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पे हिंट क्या मिल रहा है कि सिंपल इंटरेस्ट दिया हुआ है। अगर दो साल का सिंपल इंटरेस्ट दो सौ नब्बे है, इसको मैं डिवाइड कर दूं टू के साथ तो मुझे एक साल का इंटरेस्ट मिल जाएगा फॉर वन ईयर। वो कितना होगा इस केस में, तो एक सौ पैंतालीस रुपए होगा। अभी आइए कंपाउंड के केस में, तो कंपाउंड में भी दो साल का टाइम है, तो पहले साल आपको एक सौ पैंतालीस रुपए ही मिला होगा। सेकेंड ईयर कितना मिला होगा, क्योंकि दोनों को मिला के आपके पास तीन सौ चार रुपए पांच पैसे आता है, तो हमें दोनों का डिफरेंस लेना होगा। तो जल्दी से आप इसको माइनस करके देख लीजिए दूसरे साल आपको कितने पैसे मिलते हैं। तो ये था तीन सौ चार रुपए पांच पैसे और वहां से हमारा है एक सौ पैंतालीस रुपए, तो यस one fifty nine point five rupees आपको सेकेंड ईयर के लिए मिला होगा, जिसमें एक सौ पैंतालीस रुपए आपका ये है और प्लस फिफ्टी, जस्ट अ सेकेंड, तो इसको मैंने इसमें से माइनस करा तो ये फाइव और ये फोर और ये वन, नहीं बिल्कुल सेम तो नहीं होगा, कुछ गड़बड़ हो गई है, जस्ट अ सेकेंड। तो one fifty nine point five minus एक सौ पैंतालीस, चौदह रुपए पांच पैसे। अच्छा यहाँ एक सौ पैंतालीस हमारा पॉइंट था, तो चौदह रुपए पांच पैसे ऐड हो गए पिछले साल में, तभी जाके अगले साल आपको one fifty nine point five का इंटरेस्ट मिला है। अभी बस आपको यही पॉइंट समझना है क्या कि आपने लगाए थे एक सौ पैंतालीस रुपए और एक साल के बाद उसी के ऊपर आपको मिलते हैं एक सौ पैंतालीस प्लस चौदह पॉइंट पांच रुपए। यस, तो ये समझ में आया। तो अभी हमें कैलकुलेट क्या करना है, हमें रेट कैलकुलेट करना है, तो इसकी हेल्प लेंगे। ये क्या है मेरा एक साल में लगने वाला एक्स्ट्रा इंटरेस्ट, किसके ऊपर लगा, एक सौ पैंतालीस रुपए के ऊपर लगा था ये तो, तो इसीलिए मतलब समझ में आया कि एक सौ पैंतालीस तो हर साल मिलेगा ही मिलेगा। ये एक्स्ट्रा कहाँ से आया, इसके ऊपर लगा हुआ रेट आपको मिल गया, तो मैंने उसको रख लिया। अभी जब इसको कैलकुलेट करा सो हमारे पास टेन परसेंट जो आता है रेट आता है हमारा। एक अच्छा क्वेश्चन था, इसको समझना बहुत जरूरी है, तो बार बार से इसको देखो और समझो, फिर भी कोई डाउट रह जाए तो आप क्लास में मेरे से पूछ सकते हो। चलिए अभी हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जी, तो एक मिनट का टाइम दीजिए मुझे। हाँ, ये क्वेश्चन था, तो यहाँ टेन परसेंट जो है आपका राइट आंसर है। अभी हम चलते हैं हमारे फोर्टीन्थ क्वेश्चन पे। तो फोर्टीन्थ क्वेश्चन में अगर आपको बोलता है कि simple interest for two years if five hundred at ten percent rate of interest, so find the compound interest. अगर आपको सिंपल इंटरेस्ट दिया गया है पांच सौ रुपए आपको प्रिंसिपल पता करना है, रेट है टेन परसेंट और टाइम है टू इयर्स का, तो फटाफट से प्रिंसिपल पता कर दे यहाँ इस केस में कितना होगा। तो चलिए कैलकुलेट करें तो हमारा यहाँ से बनता है ढाई सौ पच्चीस और ढाई सौ, ढाई सौ इंटू किया तो पच्चीस सौ रुपए आपका प्रिंसिपल निकल के आ रहा है। अभी वो बोलते हैं इसी सेम प्रिंसिपल पे आपको Compound Interest कैलकुलेट करना है, तो रेशियो बना ले ten ratio eleven, ten ratio eleven, दो साल का टाइम है, तो ये सौ और ये एक सौ इक्कीस की रेशियो बन गई, जबकि ये है पच्चीस सौ रुपए, तो कॉमन मल्टीपल मिला आपको पच्चीस। अब आपको कंपाउंड करना है तो फिर से मैं वही लूंगी कि इक्कीस का गैप है और एक यूनिट मेरा पच्चीस के बराबर है, तो इक्कीस इंटू पच्चीस करेंगे, आपको जो आंसर मिलता है वो ऑप्शन ए मिलता है। So mark your answer A, A यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अभी चलिए हम लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इस क्वेश्चन में आपको बोला गया simple interest on a certain principal amount for four years is ten percent is half if the compound interest. Simple सी बात है, अगर आपने हजार रुपए के ऊपर दो साल में बीस परसेंट पे जो Compound Interest अर्न किया उसका आधा आपको सिंपल में मिलता है। तो पहले Compound Interest में चेक कर लेते हैं आपको इंटरेस्ट मिला कितना है। तो फिर से बनाएंगे ट्वेंटी परसेंट से, ट्वेंटी परसेंट का मतलब वन बाय फाइव, यानी कि फाइव वाली अमाउंट सिक्स में कितनी बारी, दो बारी करेंगे, तो यहाँ से आपको मिल गया पच्चीस और यहाँ से आपको मिल गया छत्तीस। तो ये आपको पता है थाउजेंड है, तो कॉमन मल्टीपल अगर यहाँ से हम निकालें तो पच्चीस के टेबल पे चार पे, यानी कि चालीस का मल्टीपल ये हो गया। अभी दोनों का फिर से डिफरेंस लेंगे तो वो ग्यारह है, तो मेरा ग्यारह जो होगा चालीस से मल्टीप्लाई, यानी कि मेरा इंटरेस्ट Compound Interest कितना निकलेगा भाई यहाँ पे, तो वो आएगा चार सौ चालीस रुपए, राइट। तो यहाँ से चार सौ चालीस है, बोला है कि सिंपल के केस में उसका आधा है, यानी कि सिंपल के केस में आपको दो सौ बीस रुपए इंटरेस्ट मिलेगा। यहाँ पे आपको प्रिंसिपल नहीं पता है, रेट पता है टेन परसेंट और टाइम पता है चार साल का, तो बस आपको प्रिंसिपल कैलकुलेट करना है इस केस के अंदर। तो चलिए फिर वो भी कर देते हैं। तो ये फोर के टेबल पे फाइव पे और फिर फाइव पे five into fifty five into ten करेंगे तो फाइव फिफ्टी ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर रहेगा। So mark your answer D, जो कि यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। ठीक है, इसी के साथ हमारा आज का टेस्ट की डिस्कशन फिनिश हो चुकी है। अब आपका जो स्कोर कार्ड है आपको मिल गया होगा, नहीं तो आप डिटेल सॉल्यूशन के बाद जो है अपना स्कोर कार्ड चेक कर सकते हैं कि कितना आपने स्कोर किया है। थोड़ी और मेहनत करिए अगर आपके नंबर कम आ रहे हैं, बट अगर आपने एक अच्छा स्कोर कार्ड किया है तो गुड लक, आगे के लिए आपको और अच्छे से मेहनत करनी है। ठीक है, सो इसको लेके कोई ज्यादा एक्साइटेड नहीं होगा क्योंकि हमें और भी प्रैक्टिस करनी है। यही हमारा टारगेट है कि जब तक जॉब नहीं मिलती हम ये नहीं मानेंगे कि हम एक सक्सेसफुल पर्सन हैं, राइट। सो चलिए इसी के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you everyone.